नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहन दो म्यान। लेकिन आज का दौर जो इस समय है, इस समय कहा जा रहा है कि जाति पूछो और बार बार पूछो। तो जाति की गिनती, खासतौर से पिछड़ा वर्ग की जातियों की गिनती की मांग धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। अलग अलग पार्टियां, तो उसके कारण बहुत से हैं। बहुत से लोगों को लग रहा है कि इस जातीय मंथन से अमृत निकलने वाला है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि इससे विष ही निकलेगा। जो लोग इसकी मांग बहुत तेज़ी से कर रहे हैं, बहुत ज़ोर से कर रहे हैं, दरअसल नुकसान उन्हीं का होने वाला है। क्यों कह रहा हूं कि उनका नुकसान होने वाला है, ये बताता हूं। इससे पहले कुछ बातें जान लीजिए कि देखिए, जाति जो है वो भारतीय जीवन की, भारतीय समाज की सच्चाई है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन सवाल देश के सामने, समाज के सामने जो आज़ादी के समय था, आज फिर वो सवाल खड़ा है कि हम जाति को लेकर करना क्या चाहते हैं। जाति को बढ़ावा देना चाहते हैं या जाति विहीन समाज की ओर बढ़ना चाहते हैं। क्या हम जाति में बटे रहना चाहते हैं, जितना बटे हैं उससे और ज़्यादा बटना चाहते हैं? और अगर चाहते हैं तो ये देखना पड़ेगा कि पिछले चौहत्तर साल में इससे हासिल क्या हुआ। मैं आरक्षण के संबंध में अभी कोई बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल जातीय गणना की बात कर रहा हूँ, खासतौर से पिछड़े वर्ग की गणना की जो बात हो रही है। हमारे पास अभी जो आंकड़े हैं उनमें अल्पसंख्यक समुदाय, दलित समुदाय और आदिवासी समुदाय, इनकी गिनती होती है हर दस साल पे सेंसस में, जनगणना में। बाकी किसी जाति की गिनती नहीं होती। आखिरी जाति जनगणना हुई थी उन्नीस सौ इकतीस में अंग्रेज़ों के समय। आज जो संख्या बताई जाती है, अनुमान बताया जाता है, वो उसी पर आधारित है। उस समय देश की आबादी कुल पैंतीस करोड़ थी, जिसमें आज का बांग्लादेश और पाकिस्तान शामिल था। तो उस वो आंकड़े कितने विश्वसनीय हैं, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जाति की गणना की मांग करने वाले जो हैं, और सुप्रीम कोर्ट भी कह रहा है, अभी जो September दो हज़ार सत्रह में केंद्र ने जी रोहिणी कमीशन बनाया था, सुप्रीम कोर्ट की रिटायर्ड जज हैं, उनके नेतृत्व में आयोग भी कह रहा है कि गणना होनी चाहिए। उसका कारण ये है कि कह रहे हैं कि आप अगर कोई अफर्मेटिव एक्शन कर रहे हैं, उनको लाभ देना चाहते हैं जिनको, तो उनकी संख्या पता होनी चाहिए। ये बात बहुत तार्किक लगती है, तो इसलिए गणना होनी चाहिए। लेकिन एक इसका दूसरा पक्ष भी है, वो बल्कि दो और पक्ष है, सामाजिक और राजनीतिक।
राजनीतिक पक्ष ने इस जाति के मुद्दे को और बिगाड़ा है पिछले सत्तर चौहत्तर सालों में, और उसका असर समाज पर पड़ा है। 1960 के दशक में डॉक्टर RamManoharLohia ने ये नारा दिया था, संसोपा ने बांधी गांठ, पिछड़े पावे सौ में साठ। संसोपा यानी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी का शॉर्ट फॉर्म था, जो उनकी पार्टी थी। उसको, उस नारे को आगे ले गए, कौन ले गया? कांशीराम। उन्होंने कहा जितनी जिसकी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी। अब ये संख्या भारी, और आप देखिए एक तीसरा आयाम देखिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जाति निर्मूलन की या जाति के विनाश की बात कही थी। उन्होंने किताब भी लिखी है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। वो जाति प्रथा के पूरी तरह से खिलाफ थे। उनका मानना था कि ये समाज तब तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक जातियों में बटा रहेगा। अगर एक ही समाज के लोग अपने एक वर्ग को हीन भाव से देखेंगे, उनकी तरक्की में बाधा बाधा बनेंगे, तो वो समाज कैसे आगे बढ़ सकता है। तमाम कोशिश के बाद जब उनकी कोशिश कामयाब नहीं हुई तो आखिर में उन्होंने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया। लेकिन उनका जो सपना था, उन, उन्होंने जो विमर्श खड़ा किया, आज़ादी के बाद जो हमारे हुक्मरान आए उन लोगों ने उसे छोड़ दिया। जाति आधार पर आप जब दिया गया आरक्षण, तब ये उम्मीद की गई थी कि जो लोग समाज के पिछड़े, दबे, कुचले हैं, जिनका विकास नहीं हो पाया, जिन पर सैकड़ों साल अत्याचार हुए, उनको बराबरी पर लाने के लिए इस तरह के अफर्मेटिव एक्शन की ज़रूरत है। ये कुछ समय तक दिया जाएगा, जब वो बराबरी के स्तर पर लगभग आ जाएंगे तब एक समतामूलक समाज बनेगा, समरस समाज बनेगा। लेकिन हुआ क्या, इसका ठीक उल्टा। हम जितना जातीय आग्रह या जातीय अस्मिता की बात राजनीति या सामाजिक व्यवहार में भी इसका इस्तेमाल करते थे आज से साठ सत्तर साल पहले, उससे ज़्यादा अब होने लगा है और जाति ने इसको और बढ़ाया है। अब ये जो नारा है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, तो इसमें आप देखिए, बहुत ध्यान से इस नारे पर विचार कीजिए। इसमें कहीं भी ज़रूरत की बात नहीं है कि किसको सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी की ज़रूरत है, किस पर ये अफर्मेटिव एक्शन जो है या दूसरे जो, जो सुधार के काम होने हैं या मदद दी जानी है, किस वर्ग को ज़्यादा चाहिए। ये नारा कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी, मतलब जो संख्या में ज़्यादा है उसको मिलना चाहिए।
तो हुआ क्या है, रोहिणी कमीशन ने अभी एक इंटरिम रिपोर्ट अपनी सौंपी है, उसमें कहा है कि पिछड़ा वर्ग की 2633 जातियां हैं, उनमें से ऊपर की 100 जातियां आरक्षण की सारी मलाई ले गए। अब आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि ये संख्या भारी का नतीजा क्या हुआ। जो मंडल आयोग की रिपोर्ट लागू होने के बाद जो लोग राजनीति में आए, पिछड़ा वर्ग की राजनीति को लेकर आए और सफल हुए, सत्ता में आए, उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपने अंदर ही एक नया अभिजात्य वर्ग पैदा किया। जो आरोप सवर्णों पर लगा रहे थे वही काम उन्होंने किया। उन्होंने अपनी जाति, जो जो बड़ी जातियां, संख्या में बड़ी जातियां थी, संख्या जिनकी भारी थी, उन्होंने सारा लाभ जो है वो चाहे राजनीतिक प्रतिनिधित्व का हो, चाहे आ, सरकार में हिस्सेदारी का हो, संगठन में हिस्सेदारी का हो, या सरकारी सेवाओं में या सरकार सरकारी जो भी मदद सेवा जो मिल, सहयोग मिलना था उसमें हो, सब वो एक छोटा सा हिस्सा उसका ले गया। अब इसका मतलब ये हुआ कि ये जो संख्या भारी का नारा है, ये फ़ायदा करने के बजाय नुकसान इसने ज़्यादा किया। अब फिर वही बात हो रही है, ये कहा जा रहा है कि अति पिछड़ों की संख्या ज़्यादा है इसलिए उनको हिस्सेदारी ज़्यादा मिलनी चाहिए। ये नहीं कहा जा रहा है कि अति पिछड़ों की स्थिति सबसे ज़्यादा ख़राब है, उनमें पिछड़ापन अभी बहुत ज़्यादा है, अशिक्षा है, बेरोज़गारी है, इसलिए उनको मिलना चाहिए। इसकी बात कोई नहीं कर रहा है। और जो मैं शुरू में बात कह रहा था कि इस मंथन से विष निकलेगा, आप देखिए कि जब ये जातीय गणना मान लीजिए कि हो जाती है, हालांकि किसी ने अभी तक हिम्मत की नहीं। 2010 में कांग्रेस पार्टी ने ऐसी मंशा जताई थी कि वो 2011 की जनगणना में पिछड़ा वर्ग की जातियों की गणना कराएगी, लेकिन वो पीछे हट गई। फिर 2016 में उन्होंने सामाजिक आर्थिक जो है वो एक गणना कराई जातियों की, लेकिन बाकी आंकड़े तो उसके जारी हुए, जाति के आंकड़े जारी नहीं किए। तो कोई तो वजह रही होगी। जो हमारे संविधान निर्माता हैं, जो पहली सरकार बनी, उसके बाद की जो सरकारें बनी, उन्होंने इसकी ज़रूरत क्यों नहीं समझी? क्योंकि इससे सीधा सीधा एक एक जो असर होगा वो समाज में विघटन होगा। कोई भी विविधता उसको जोड़े रखने के लिए, बनाए रखने के लिए एक एकता के सूत्र की ज़रूरत होती है। और ये विज्ञान सम्मत बात है कि जब एक बार, जिसे परमाणु विखंडन होता है, जब एक बार समाज में विखंडन का दौर शुरू होता है तो वो रुकता नहीं है, वो लगातार होता जाता है। तो ये जो संख्या भारी की बात हो रही है, इसका नतीजा ये होगा, गिनती होने के बाद छोटा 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 होता जाएगा और आखिर में वो इतना छोटा हो जाएगा कि उसकी आवाज़ जो है नक्कार खाने में तूती की तरह हो जाएगी। तो जो लोग इसकी मांग कर रहे हैं, अब ये बड़ी विचित्र बात है कि उसमें सबसे आगे वो लोग हैं जो जाति विहीन समाज की बात करते थे। ये जो नारा दिया कांशीराम ने, ये तात्कालिक फ़ायदा तो तुरंत हो गया, लेकिन उसके बाद उनके जीवित रहते ही इसका नुकसान दिखना शुरू हो गया था। आज जो बहुजन समाज पार्टी की और मायावती की स्थिति है, राजनीतिक स्थिति की बात कर रहा हूँ, वो सिर्फ इसलिए है कि उन्होंने ये संख्या भारी का नारा दिया और उस पर अमल किया। तो हुआ क्या, दलितों के बीच से सिर्फ जाटवों को सा, सारा फायदा मिला या तीन चार पांच और जातियां जो संख्या में ज़्यादा थीं उनको मिला। पिछड़ा वर्ग की जातियों की गणना की बात हो रही है, उनकी गिनती की बात हो रही है, उससे क्या होगा नहीं होगा इस पर आप कह सकते हैं कि ये आपका आकलन है, गलत भी हो सकता है, सही बात है, गलत हो सकता है, किसी का भी आकलन गलत हो सकता है। लेकिन अभी हम दलित समाज की जो है या दलित वर्ग की अनुसूचित जाति की जातियों, सभी जातियों की छोटी बड़ी उनकी गणना तो करते हैं। वो जब से आरक्षण मिल रहा है तब से गणना हो रही है, बल्कि जब से सेंसस हो रहा है आज़ादी के बाद से जो जितने भी सेंसस हुए हैं सब में हुआ है। उसका फ़ायदा क्या हुआ ये तो देखना चाहिए। क्या उस जातीय गणना से जो संख्या में छोटे थे, जो ज़्यादा पिछड़े हुए थे, दबे हुए थे, कुचले हुए थे, उनको फ़ायदा मिला क्या? उस गणना का लाभ अगर उनको मिला है तो फिर तो तर्क बनता है कि भाई देखिए वहाँ लाभ मिला था, हमने गणना कराई और उसका लाभ मिला, यहाँ भी मिलेगा। वहाँ भी स्थिति यही है कि जो ऊपर की जातियाँ थीं, संख्या में बड़ी जातियाँ थीं, वो सारा जो है आरक्षण का फ़ायदा सिर्फ उन्हीं को मिला, नीचे तक वो पहुंचा ही नहीं। और जैसे जैसे ये, ये आरक्षण का दौर चलता गया, जिनको एक बार मिला उनको दो बार मिला, जिनको तीन बार मिला, तो वो सक्षम होते गए। इसलिए जो अवसर पैदा हुआ उसका लाभ उठाने की स्थिति में वो थे, इसलिए लाभ उनको मिला। जो नीचे का समाज था उसको लाभ उठाने का अवसर नहीं मिला, उसको शिक्षा नहीं मिली, उस तरह से रोजगार नहीं मिला, उसका न तो सामाजिक उत्थान उस तरह से हुआ, न आर्थिक उत्थान हुआ, तो इसलिए उसको वो फायदा नहीं मिला।
तो ये गणना से जाति की गिनती से फायदा हो जाएगा, ऐसा कम से कम अनुसूचित जाति के लोगों की जातीय गणना से तो नहीं साबित होता। दूसरी बात, जो आशंकाएं और उम्मीदें हैं, पिछड़ा वर्ग के नेताओं को लगता है कि मंडल आयोग ने जो हमारी जाति की संख्या बताई थी, पता नहीं कैसे मंडल आयोग ने बावन फीसदी बताई, अब जो सामाजिक आर्थिक गणना हुई है उसके मुताबिक शायद ये 45% के पास हो, लेकिन उनको लगता है कि ये हो सकता है बावन परसेंट से ज़्यादा हो। तो आशंका क्या है, ये उनको उम्मीद क्या है? उम्मीद ये है कि अगर ज़्यादा होगी तो हम आरक्षण का कोटा बढ़ाने की मांग कर सकते हैं। ठीक है, ये सब हाइपोथेसिस है, किसी को मालूम नहीं है संख्या क्या होगी। संख्या अगर कम हो गई, मान लीजिए 45 से भी कम हो गई, तो उसके लिए तैयार हैं क्या? एक बात, तो बावन परसेंट होने पर भी 27 परसेंट आरक्षण अगर रखा गया तो उसका आधार ये था, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, संवैधानिक व्यवस्था, कि आरक्षण 50 फीसदी से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो जो अनुसूचित जाति जनजाति को आरक्षण मिला हुआ है, उसके बाद जो बचा वो 27 फीसदी पिछड़ा वर्ग को मिल गया। तो ये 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 फॉर्मूला है। अब अब इसको कभी भी बदला जा सकता है, संविधान में परिवर्तन हो सकता है, संशोधन हो सकता है। जो गैर पिछड़े हैं उनकी आशंका क्या है, खासतौर से सवर्णों की बात करें, उनको लगता है कि अगर संख्या ज़्यादा निकली तो हमारे लिए और मुश्किल हो जाएगी, आरक्षण का कोटा और बढ़ जाएगा। तो ये सब आशंकाएं हैं। अब देखिए, मंडल आयोग की जब सिफारिशें लागू हुई, ये नारा दिया गया जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, तो समाज में जो बंटवारा हुआ, समाज में जो कड़वाहट हुई, उसने जातीय अस्मिता को कमज़ोर करने की बजाय और मजबूत कर दिया और ताकतवर बना दिया। तो अगर ये जातीय गणना होती है तो उसका अगला कदम क्या होगा? जो मंडल आयोग की सिफारिशों के बाद सवर्णों के साथ हुआ, वही वही जो है वो होगा। मंडल आयोग की जो मतलब पिछड़े वर्ग की जो जातियां हैं, संख्या में बड़ी हैं, उनके साथ होगा, क्योंकि फिर संख्या भारी निकलेगी अति पिछड़ी जातियों की। वो कहेंगे हमारी संख्या ज़्यादा है और सत्ता आप भोग रहे हैं, तो आप किनारे हटिए, अब हमें सत्ता मिलनी चाहिए, हमें जो है राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, हमारा आर्थिक उत्थान होना चाहिए। तो वो क्लैश पिछड़ा वर्ग के अंदर ही होगा।
और ये अजीब बात है कि जो मांग करने वाले हैं वो सब लोग जो है वही हैं जिनको आरक्षण का अभी लाभ मिला है, पिछड़ा वर्ग का, जिनको सत्ता मिली है, जिन जिनको राजनीतिक प्रतिनिधित्व तो मिला है, जिनकी आर्थिक स्थिति में सुधार आया है, वो लोग मांग कर रहे हैं। अच्छा, मान लीजिए कि ये गणना हो जाती है और जैसा स्वाभाविक है कि अति पिछड़ों की संख्या ज़्यादा निकलेगी, तो वो मांग करेंगे अब हमारी हिस्सेदारी में। उसमें क्या होगा, वो उनकी जो संख्या आएगी, मान लीजिए तीस, बत्तीस, तैंतीस, पैंतीस फीसदी जो भी आती है, उसमें जो जिनकी संख्या ज़्यादा होगी वो कहेंगे कि जितनी जिसकी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, तो फिर वो मांग करेंगे ज़्यादा हिस्से की। तो फिर उससे कम संख्या वाले जो लोग हैं वो फिर सफ़र करेंगे। तो जब ये विखंडन होगा, छोटा-छोटा होता जाएगा, तो फिर उस छोटे-छोटे होते जाने में सौदेबाजी करना भी मुश्किल होगा, जिसके संकेत अभी थोड़े-थोड़े दिखाई देते हैं। आप देखिए, अनुप्रिया पटेल की पार्टी हो, ओम प्रकाश राजभर की पार्टी हो, SanjayNishad की पार्टी हो, या महान दल हो, ये ये जो छोटे-छोटे दल हैं, ये बड़े दलों के साथ सौदेबाजी करते हैं कि हम अपने बूते से तो विधायक या सांसद नहीं बना सकते, लेकिन आपको हरा सकते हैं, तो अगर आपको जीतना है तो हमारे साथ आइए, हमको साथ लीजिए और हमको भी प्रतिनिधित्व दीजिए। वही वही खेल होगा फिर इससे जब अति पिछड़ों के हाथ में सत्ता जाएगी या राजनीति जाएगी तब होगा। इस सारे प्रयास में नुकसान किसका होगा? समाज का और देश का। तो जो लोग इसकी मांग कर रहे हैं, बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा ले रहे हैं, उनका मकसद क्या है? पिछड़ों का हित नहीं है, समाज का हित नहीं है। उनको लग रहा है, आप देखिए ज़्यादातर मांग करने वाले ऐसे लोग हैं जो भाजपा विरोधी हैं या विरोध में जाने की तैयारी में हैं, जैसे नीतीश कुमार। क्यों मांग कर रहे हैं? उनको लग रहा है कि बीजेपी को अगर कमज़ोर करना है तो ज़रूरी है कि जातीय अस्मिता की राजनीति की धार को तेज किया जाए, क्योंकि जातीय अस्मिता की राजनीति की धार को कुंद कौन कर सकता है? सिर्फ धर्म। हिंदुत्व की जो छतरी है उसमें इस ये जातियां, उनका विलय हो जाता है। फिर जातीय अस्मिता, फिर आप जाति के बारे में नहीं सोचते, फिर आप अपने धर्म के बारे में सोचते। तो अब अब सवाल यह है कि क्या बीजेपी को नुकसान पहुंचाने के लिए समाज और देश का भी नुकसान करेंगे, और जिनके भले की बात कर रहे हैं आप, क्या उनका भी नुकसान करेंगे?
मैं जो बात कह रहा हूँ वो इतनी साधारण नहीं है। आपको लग सकता है कि ये जनरलाइजेशन है, लेकिन एक विचार है। इस आधार पर सोचिए, इसका मकसद सिर्फ सामाजिक नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ एक बात। इसका मकसद पिछड़े वर्ग या अति पिछड़ों का भला करने का नहीं है, दूसरी बात। इस, इसका मकसद जो है उनको राजनीतिक हिस्सेदारी या उनका, उनका एम्पावरमेंट करना वो नहीं है, इसको समझिए। इसका बड़ा मकसद हिंदुत्व को कमज़ोर करना, हिंदू धर्म को कमज़ोर करना, उसे जातियों में बांट कर रखना, जिससे कि सौदेबाजी में आसानी हो। ये है असली मुद्दा। बीजेपी जो हिचक रही है ये दो तीन कारण हैं। एक, उसको समझ में आ रहा है कि इससे जो, इस मंथन से जो विष निकलेगा, आखिरकार वो क्या स्वरूप लेगा आगे चलकर, ये किसी को नहीं मालूम है। लेकिन इतना है कि नुकसान होगा, कितना होगा, कितने समय तक होगा, ये किसी को अंदाज़ा नहीं। और दूसरा, उसको ये बात भी समझ में आ रही कि उसकी राजनीति को ख़त्म करने के लिए ये हो रहा। 1990 में विश्वनाथ प्रताप सिंह की यही योजना थी। मंडल कमीशन की सिफारिश लागू करने का फैसला जल्दबाजी में इसीलिए लिया गया। चौधरी देवीलाल की बोट क्लब पर रैली होने वाली थी, जिसमें वह विश्वनाथ प्रताप सिंह के खिलाफ बोलने वाले थे। उससे पहले दो दिन पहले सिर्फ आनन फानन में कैबिनेट से ये प्रस्ताव पास किया गया। उस समय भी बीजेपी को फिर इसकी काट के लिए अयोध्या आंदोलन में शामिल होना पड़ा। लाल कृष्ण आडवाणी इसीलिए रथ यात्रा पर निकले। उनको मालूम था कि इसके बाद जो जातीय अस्मिता की राज, राजनीति उभरेगी, उसमें अगर बीजेपी अपने पैरों पर मजबूती से खड़ी नहीं रही तो बह जाएगी। विश्वनाथ प्रताप सिंह का जो लक्ष्य था वो यही था कि बीजेपी और कांग्रेस दोनों को कमज़ोर कर दो, तो हमारे लिए जो है आगे का रास्ता साफ हो जाएगा। हुआ इसका उल्टा। इसीलिए कहता हूँ ऐसे कदम का परिणाम क्या होगा, ये जो लोग करते हैं, जो शुरू करते हैं, उनको अंदाज़ा नहीं होता। VpSingh को लगा था उस समय कि वो पिछड़ों के सबसे बड़े मसीहा बन जाएंगे, सबसे बड़े नेता बन जाएंगे। किसी पिछड़े ने उनको पूछा नहीं। संसद में जब विश्वास प्रस्ताव ले रहे थे तब उनको उम्मीद थी कि हर पार्टी का पिछड़ा वर्ग का नेता उनका समर्थन करे, सांसद उनका समर्थन करेगा। ऐसा हुआ नहीं। तो ये, ये जो खेल खेला जा रहा है, ये, ये वन अपमैनशिप का जो खेल है, ये दरअसल किसी के फ़ायदे का नहीं है। नुकसान सबका है, फ़र्क इतना है किसका कितना नुकसान होगा। तो इस मुद्दे पर आपको भी गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है कि क्या जाति व्यवस्था ने हमको फ़ायदा पहुंचाया है? चौहत्तर साल पहले हम जहाँ थे, आज जहाँ हैं, क्या अगर जाति व्यवस्था का निर्मूलन हो गया होता जैसा डॉक्टर अंबेडकर चाहते थे, तब हम बेहतर होते या आज बेहतर है, या इसका और विखंडन होना समाज के लिए अच्छा है? ये प्रश्न है हम सब लोगों के सामने और इन पर ज़रूर विचार करना चाहिए। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। हाँ, आपको याद दिला दें कि कल रविवार है, रविवार स्पेशल का दिन है। तो कल रविवार स्पेशल में एक ऐसे नेता के बारे में बताऊंगा जिसको तस्तरी में परोस कर प्रधानमंत्री पद दिया जा रहा था, उसने लेने से मना कर दिया। क्या राजनीति में, खासतौर से भारतीय राजनीति में, ऐसा कोई नेता हो सकता है जिसको प्रधानमंत्री बनने का अवसर मिल रहा हो, एकदम पक्का मिल रहा हो, और वो मना कर दे? कौन है वो? कल बताऊंगा, कल दोपहर बारह बजे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।